दोस्तो नमस्कार, इंडियन नेशनल कॉंग्रेस और पाकिस्तान, इन दोनों से जुड़िवी कई सारी खबरें आप सुनते रहते होंगे समय समय पर, मगर आज जो मैं चीज दिखाने जा रहा हूँ वो बेहत खतरनाक है, बेहत सेंसिडिव है, और ये पब्लिक डोमेंड में available information मुझे अचंभा होता है कि कैसे किसी को दिखी नहीं, या किसी ने देखने के बावजूद भी आपको नहीं बताई, सबसे पहले ये information क्या है, उसे जानने के लिए मेरा ये video देखिए, तो दोस्तो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के facebook page पर चलते हैं, वहाँ पर मैं आपको कुछ बहुत जरूरी और डरावना दोनों है, वह दिखाना चाहता हूं, यह facebook pages की list, जिसमें blue tick वाला official facebook page खोलते हैं इनका, इनके जब हम थोड़ा नीचे जाके page में, info and ads के section में जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने ad run कर रहे हैं इस समय पर, यह सारे ads इन Indian National Congress is currently running in your selected location, selected location है India, और यह India के ads दिखा रहा है, इसका मतलब यह और भी locations में ad run करते हैं, जब दूसरी location आप देखेंगे, तो वह है Pakistan, पाकिस्तान में जो ad run करते हैं, उसका title है, हमारा लोगतंत्र खत्रे में है, इसे बचाने के लिए अंदोनन का हिस्सा बने, देश बचा जाता स्क्रीन शॉट दे सकता था, मगर वीडियो बना रहा हूं, ताकि कोई यह ना कहा है, कि मैंने फोटोशॉप करके नकली स्क्रीन शॉट तायार किया है, तो देखा आपने, देश बचाओ, मोदी हटाओ, कॉंग्रेस ही पाकिस्तान के लोगों से कह रही है, वो यह भी बात का इशारा ना माना जाए, कि कॉंग्रेस पार्टी अपने ओफिशल फेस्बूक पेज से पाकिस्तान में बैठेट टर्रिस्ट को यह गुहार लगा रही है, कि आप नरेंद्र मोदी जी का असेसिनेशन कर दीजिए, या फिर किसी तरह से देश में अन्रेस्ट मेंस्ट्रीम मीडिया पर इस बात की ना कोई चर्चा की जा रही है और ना ही किसी कॉंग्रेस नेता से सवाल पूछ जा रहा है, कि इस बात को सब तक पहुछा आईए, ताकि इसकी चर्चा मेंन स्ट्रीम मीडिया में हो दूसरा बड़ा सवाल यहां पर खड़ा होता है कि कैसे सोशल मीडिया की जो बड़े बड़े धुरंदर है जैसे मिस्टर धुरुवराटी जो अभी कुछ दिनों पहले एक वीजेपी आइटी सेल का पेज है नेशन विद नमो जिसमें 19 स्पॉंसर्ड पोस्ट चल रहे थे उ उन्होंने बड़ा सा ट्वीट लिखा पोस्ट लिखा और यही नहीं यह बात टी एमसी के एक एंपी डेरिक ब्रायन ने दुरुवराटी के पोस्ट को कोट करते हुए पार्लियमेंट में उठाई और पूछा कि 19 यह जो एड्स हैं स्पॉंसर्ड पोस्ट है फेस्बुक प काले रंग की तस्वीर लाल रंग से लिखा हुआ मोदी हटाओ और उपर लिखा हुआ है कि हमारा लोकतंद्र खत्रे में यह चवी पाकिस्तान के लोगों के सामने इंडियन नेशनल कॉंग्रेस रख रही है और यह चीज़ धुरुवराटी को ना दिखाई दी ना डिरेक ब्राइन ने इस पर पार्लियमेंट में सवाल उठा उठाया तो मेरी आपसे फिर से एक बार गुजारिश है कि ऐसे लोगों को सोशल मीडिया पर टैक करके यह वीडियो दिखाईए और उनसे पूछिए कि क्या वो यह इन्फॉर्मेशन जानते हुए छिपा रहते और अग से 2014 में नरेंद्र मोदी की सरकार का बनी केंद्र में और उसके बाद लगातार कॉंग्रेश की धजियां उड़ती चली गई अलग-अलग स्टेट में तो कॉंग्रेश के अंदर एक डेस्परेशन है 2015 में मडी शंकर रहियर कॉंग्रेश के बड़े नेता वो पाकिस्तान गए थे वहां पर पाकिस्तान में जाके उन्होंने बिल्कुल सेम सुर में राग अलापा था 2015 में जब उन्होंने कहा था कि अगर आप हमारे देश से नरेंद्र मोदी को हटा देंगे तो कश्मीर का मुद्दा सौल हो जाएगा तब भी यही सवाल खड़ा हुआ था कि वो पाकिस्तान के लोगों से कैसे कह सकते हैं कि वो हमारे देश में आके नरेंद्र मोदी को हटा दे क्या यह assassination की तरफ एक इसारा था नरेंद्र मोदी का कतल करवाने की कोई साजिस्ट की तरफ इशारा था कॉंग्रेस के एक नेता की घर पे पाकिस्तान के पूर्व डीजी की मीटिंग हुई है और वो जो गुजरात का इलेक्शन है उसको इंफ्लूएंस कर रहे हैं मगर इस बात को किसी ने माना नहीं से नकार दिया गया मगर उस समय कॉंग्रेस के नेता मरी शंकर एयर के घर पे मीटिंग हुई थी और ये बात मीडिया में भी आई थी इसके बाद कॉंग्रेस के एक दूसरे नेता है गुलाम नवी आजाद जो की कश्मीर के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं उनका एक बयान आया 2018 में और वो कहते हैं कि हमारे देश की जो आर्मी है वो कश्मीर में टेर्रिस्ट ज्यादा कॉमन लोगों को मारती है यहां पर भी कश्मीर के इशू पर इतना इंसेंसिटिव बयान हमारी आर्मी के लिए देना यह भी दिखाता है कि कैसे कॉंग्रेस के फ्रीड़म मिलनी चाहिए कश्मीर को एक फ्री कंट्री बना देना चाहिए यानि कि भारत से उसकी आजादी मिल जानी चाहिए जैसे कि कश्मीर के पत्थरबाज और वहां पे रहने वारे टेर्रिस्ट लोग कहते हैं उसी बोली में कॉंग्रेस की येनिता भी बोले थे उसके बाद अभी हाल ही में नavjot Singh Singh सिद्धू पाकिस्तान गय थे और वहां पर भी वह इंडिया की बुराई करते दिखे थे पाकिस्तान का गुल्गान करते हुए नजर आये थे और अभी हाल ही में उन्होंने कह आया कि साउथ इंडिया से ज़्यादा वो पाकिस्तान को इंडिया के करीब बानते हैं कल्चरल ट्रडिशन में तो ये एक लंबी टाइम लाइन है खासकर 2014 में जब से कॉंग्रेस हारी है उसके बाद से कॉंग्रेस के अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग नेता इंडिया की बुराई और पाकिस्तान का गुडगान करते हुए दिखाई दिये हैं अब हद हो गई है इंडियान नेशनल कॉंग्रेस का ओफिशियल फेस्बुक पेज अगर पाकिस्तान में पेड प्रमोटेट पोस्ट चला कर ये कहता है कि लोकतंत्र हमारा खत्रे में है और मोधी को हटाओ तो ये एक बहुत गंबीर विसर है मेरी आप से बहुत विनम्र प्रात्ना है कि आप इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए इतना शेयर कीजिए कि पहली बात तो कॉंग्रेस के नेता इस वीडियो को देखें उन्हें जवाब देने पर मजबूर होना पड़े ये वीडियो मे रिक्वेस्ट है आप से कि धुरुवराथी जैसे सोचल मीडिया के जो धुरंदर लोग हैं जो बीजेपी आईटी सेल के पेजेस के 19 एड्स निकाल कर लाते हैं और टीमसी के नेता डेरेक ओब्रायन जैसे लोग जो पारलियामेंट में उन एड्स के पीछे पैसा कहां से आ र देख रहे हैं तो अब इस पर वो क्या कॉंग्रेस से सवाल पूछेंगे या फिर सब एकी थाली के चट्टे बट्टे हैं और मिल जूलकर आपको बिवकूब बना रहे हैं ये बात नेशनल इशू है ये बात एक सेफटी का इशू है पाकिस्तान में पेड प्रमोटेट सब्सक्राइगी तो ये देश वाले देख रहे हैं चुनाव नजदीक है फैसला हमारे हातों में ये चीज बरदास्त नहीं होगी अगर मोधी की क्रिटिसाइज किया जाता है उनके मुद्दों पर उन्हें घिरा जाता है तो मुझे बड़ी खुशी होती है कितनी अच्छी और मिलूँगा मैं आपसे अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मातर